हेलो, opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को पढ़ने हैं 29 जनवरी 2021 के मोस्ट एक्सपेक्टेड करंट अफेयर्स। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, काजा कल्लास निम्नलिखित में से किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनने जा रही हैं? तो हाल ही में काजा कल्लास बाल्टिक देश एस्टोनिया की प्रधानमंत्री बनने जा रही हैं। वे एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री होंगी। एस्टोनिया की महिला प्रधानमंत्री के अतिरिक्त एस्टोनिया वर्तमान में पहला ऐसा देश होगा जिसके राष्ट्रपति तथा प्रधानमंत्री दोनों महिलाएं हैं। हाल ही में रिफॉर्म पार्टी से काजा कल्लास को एस्टोनिया की प्रधानमंत्री चुना गया है। वे एस्टोनिया के चौदहवें प्रधानमंत्री सीएम कल्लास की पुत्री हैं। इसके अलावा काजा कल्लास वर्ष 2014 से वर्ष 2018 तक यूरोपीय संसद की सदस्य भी रही थीं। वर्तमान में एस्टोनिया देश की राष्ट्रपति कैस्ट्री कलजुलैद हैं। बात की जाए एस्टोनिया की तो यह एक बाल्टिक देश है जिसकी राजधानी ताल्लिन है। चलिए देखते हैं हमारा आज का दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश की सशस्त्र सेना में से एक 22 सदस्यीय दल गणतंत्र दिवस परेड 2021 का हिस्सा बना था? तो हाल ही में बांग्लादेश की सशस्त्र सेना में से एक 122 सदस्यीय दल भारत के गणतंत्र दिवस परेड 2021 का हिस्सा बना था। पहली बार भारत का कोई पड़ोसी देश टुकड़ी के तौर पर भारत के गणतंत्र दिवस में शामिल हुआ है। इससे पहले वर्ष 2016 में फ्रांस की एक टुकड़ी, जबकि वर्ष 2017 में यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात की एक टुकड़ी परेड में शामिल हुई थी। बांग्लादेश की 122 सदस्यीय टुकड़ी का नेतृत्व commander lieutenant colonel Abu Mohammad Shahinur Shan ने किया था। बात की जाए बांग्लादेश की 122 सदस्यीय टुकड़ी की तो इसमें तीनों सेनाओं के यूनिट के सैनिक शामिल थे। चलिए देखते हैं हमारा आज का तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, पुराने प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों पर लगाए जाने वाले कर का नाम क्या है जिसे केंद्रीय सड़क परिवहन राज्य मंत्री नितिन गडकरी ने मंजूरी दी है? तो हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन और राज्य मंत्री नितिन गडकरी ने पुराने प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों पर एक टैक्स लगाए जाने की बात की और इसे उन्होंने ग्रीन टैक्स नाम दिया है। यह ग्रीन टैक्स पुराने वाहनों पर लगाया जाएगा जो कि अनफिट व प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों के रूप में होंगे। ये वाहन 8 साल से पुराने होंगे तथा रोड टैक्स का 10 से 15 प्रतिशत फिटनेस प्रमाण पत्र के साथ टैक्स के रूप में जमा किया जाएगा।
चलिए देखते हैं हमारा आज का चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है, बहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के दौरान महावीर चक्र प्रदान प्राप्त करने वाले कौन हैं? तो संतोष बाबू को बहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के दौरान महावीर चक्र प्रदान किया गया। संतोष बाबू चीन के साथ हुई गलवान घाटी में 20 जवानों के साथ शहीद हो गए थे। अन्य 20 शहीदों में पाँच को वीर चक्र तथा 14 को सेना मेडल से सम्मानित किया गया है। 15 जून 2020 को ऑपरेशन स्नो लिपर्ड के दौरान पूर्वी लद्दाख की गलवान घाटी में चीनों सैनिकों के साथ एक मुठभेड़ में संतोष बाबू शहीद हो गए थे। ऑपरेशन स्नो लिपर्ड में संतोष बाबू कमांडिंग ऑफिसर की भूमिका निभाते हुए ऊंचाई से चीनी सैनिकों द्वारा पत्थर व धारदार हथियार से हमला करने पर शहीद हो गए थे। हालांकि संतोष बाबू के पिता बिकुमला उपेंद्र ने कहा है कि संतोष बाबू परमवीर चक्र के हकदार थे। चलिए देखते हैं हमारा आज का पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, पद्म पुरस्कार 2021 में कितने लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई है, जिनमें से सात व्यक्तियों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। इन सात लोगों में गीतकार एस पी बालासुब्रमण्यम, जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो अबे, सैंड कलाकार सुदर्शन साहू, विज्ञान जिन्होंने ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कार किया था नरेंद्र कपानी, पुरातत्वविद बीवी लाल, इसके अलावा शांति कार्यकर्ता मौलाना बहीउद्दीन खान तथा मेडिसिन से डॉक्टर मोनप्पा हेगड़े शामिल हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का छठवां प्रश्न। छठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे पद्म भूषण पुरस्कार 2021 से सम्मानित नहीं किया गया है? तो हाल ही में विभिन्न प्रकार के पद्म पुरस्कार दिए गए, जिनमें कुल 10 लोगों को पद्म भूषण पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है, जिनमें तरुण गोगोई, रामविलास पासवान, केशुभाई पटेल, कल्बे सादिक शामिल हैं। नरेंद्र सिंह कपानी को पद्म भूषण न देकर पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। चलिए देखते हैं हमारा आज का सातवां प्रश्न। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने 25 जनवरी 2021 को अपना 50वां राज्य दिवस मनाया है? तो हाल ही में 25 जनवरी 2021 को हिमाचल प्रदेश ने अपना 50वां राज्य स्थापना दिवस मनाया है।
हिमाचल प्रदेश की स्थापना 1971 को हुई थी। वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जबकि राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय हैं। हिमाचल प्रदेश का शाब्दिक अर्थ बर्फीले पहाड़ों का प्रांत होता है तथा इसे देवभूमि भी कहा जाता है। 1956 में हिमाचल प्रदेश यूनियन टेरिटरी यानी केंद्र शासित प्रदेश बना था। हिमाचल प्रदेश में पंचानवे प्रतिशत हिंदू धर्मावलंबी रहते हैं। हिमाचल प्रदेश की दो राजधानी शिमला तथा धर्मशाला हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश अपना स्थापना दिवस मनाता है। उत्तर प्रदेश का पहले नाम संयुक्त प्रांत हुआ करता था, लेकिन 24 जनवरी 1950 को संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया था। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जबकि राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। 1 अप्रैल 1937 को उत्तर प्रदेश को संयुक्त प्रांत आगरा एवं अवध के नाम से जाना जाता था। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में 18 मंडल और 75 जिले हैं, जबकि उत्तर प्रदेश की जनसंख्या 20 करोड़ से अधिक है। चलिए देखते हैं हमारा आज का नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न है, भारत ने 26 जनवरी 2021 को अपना कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया है? तो हाल ही में भारत ने 26 जनवरी 2021 को अपना बहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया है। 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ था और भारत एक गणराज्य के रूप में विश्व के सामने आया था। 26 जनवरी 1950 को भारत शासन अधिनियम 1935 को हटाकर संविधान लागू कर दिया गया था। आइए जानते हैं कुछ बातें गणतंत्र दिवस के बारे में। गणतंत्र दिवस पर ध्वजारोहण राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। 1955 से पहले राजपथ पर गणतंत्र दिवस का आयोजन नहीं किया जाता था। 1955 से गणतंत्र दिवस का आयोजन राजपथ पर किया जाने लगा। 26 जनवरी 2021 को मनाए गए गणतंत्र दिवस की कुछ विशेषताएं रहीं जो कि निम्न हैं। कोविड 19 की वजह से इस बार कोई भी विदेशी अतिथि शामिल नहीं हुआ। बांग्लादेश विदेशी सैन्य टुकड़ी इस बार शामिल की गई। इसके पहले वर्ष 2016 में फ्रांस तथा वर्ष 2017 में यूएई की सैन्य टुकड़ी शामिल हुई थी।
वर्ष 2020 के गणतंत्र दिवस में ब्राजील के राष्ट्रपति जेयर बोल्सोनारो शामिल हुए थे, जबकि वर्ष 1950 के गणतंत्र दिवस के अवसर पर इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो शामिल हुए थे। वर्ष 2021 के गणतंत्र दिवस पर कोरोना की वजह से कोई भी मोटरसाइकिल स्टंट शामिल नहीं किया गया। पहली बार केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की झांकी को शामिल किया गया था। कोरोना की वजह से इस बार दर्शकों की संख्या मात्र पच्चीस हजार रखी गई थी, जो कि पहले एक लाख पच्चीस हजार हुआ करती थी। इस बार गणतंत्र दिवस के अवसर पर 15 वर्ष से छोटे बच्चे शामिल नहीं किए गए थे। प्रत्येक वर्ष की भांति इस वर्ष 144 की जगह केवल छियानवे सैन्य दस्ते शामिल किए गए थे। वर्ष 2021 के परेड में 32 झांकियां शामिल की गईं, जिनमें 17 झांकियां राज्यों से, 6 झांकियां सुरक्षा बलों से तथा 9 झांकियां मंत्रालय की शामिल की गई थीं। इस बार यह परेड केवल नेशनल स्टेडियम तक गई थी, जिसकी दूरी मात्र 3.3 किलोमीटर थी। पहले परेड 8.2 किलोमीटर की दूरी तक जाती थी। इस बार की परेड में राफेल ने 780 किलोमीटर की रफ्तार से 33 सेकंड की उड़ान भरी और यह 300 मीटर की ऊंचाई पर उड़ान भर रहा था। राफेल की अगुवाई कैप्टन रोहित कटारिया ने की थी तथा राफेल के साथ फॉर्मेशन में मिग 29 तथा जगुआर को शामिल किया गया था। वायुसेना की झांकी में पहली बार किसी पहली महिला पायलट भावना कंठ ने भी हिस्सा लिया था। इस बार की परेड में राज्यों की विशेष झांकी में उत्तर प्रदेश से राम मंदिर की झांकी, जबकि कोरोना वैक्सीन की झांकी को भी शामिल किया गया था। चलिए देखते हैं हमारा आज का अंतिम प्रश्न। अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में एसपी बाला सुब्रमण्यम को पद्म विभूषण पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में कला के क्षेत्र में एसपी बाला सुब्रमण्यम को पद्म विभूषण पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। बात की जाए पद्म पुरस्कारों की, तो पद्म पुरस्कार तीन होते हैं, जिनमें सबसे बड़ा पद्म विभूषण, उससे छोटा पद्म भूषण तथा सबसे छोटा पद्मश्री होता है। वर्ष 2021 में कुल 119 पद्म पुरस्कार दिए गए, जिनमें सात पद्म विभूषण, 10 पद्म भूषण, जबकि 102 पद्मश्री शामिल किए गए थे।
इन कुल पद्म पुरस्कारों में 29 महिला पुरस्कार विजेता हैं तथा 10 विदेशी पुरस्कार विजेता भी शामिल हैं। 16 व्यक्तियों को मरणोपरांत पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पद्म पुरस्कार कला, समाज सेवा, लोक कार्य, विज्ञान, चिकित्सा, इंजीनियरिंग, व्यापार, खेलकूद, सिविल सेवा आदि क्षेत्रों में दिया जाता है। चलिए देखते हैं हमारा आज का क्वेश्चन ऑफ द डे। 29 जनवरी 2021 का क्वेश्चन ऑफ द डे है, व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस, जेनेवा, मलेशिया या फिर लंदन। इसके अलावा सेशन ऑफ द डे का क्वेश्चन है, हाल ही में पुराने वाहनों पर एक टैक्स लगाया जाएगा, उसका नाम क्या है? दोनों प्रश्नों के जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने हैं।